तो जैसा कि स्टूडेंट आप लोग देख पा रहे कि सारे प्रश्न आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड एग्जाम ओरिएंटेड लिया गया है। तो आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस क्लास को एंड तक देखिएगा, क्योंकि सारे प्रश्न स्टूडेंट आप सभी के लिए एग्जाम ओरिएंटेड और आप सभी के लिए सारे प्रश्न सिलेक्टेड लिए गए हैं, जो कि आप सभी के सारे प्रश्न आप सभी के हिस्ट्री के लिए गए हैं। तो चलिए स्टूडेंट आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं और कुछ ऐसे प्रश्न भी इसमें लिए सिलेक्टेड किए गए हैं जो कि आपसे के बार बार एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो चलिए पहले प्रश्न की ओर बात करते हैं स्टूडेंट। आप सभी का पहला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है और इस क्लास के अंदर आप सभी को हर एक प्रश्न वन लाइनर लिया गया है और वन लाइनर क्वेश्चन लाने के पीछे का जो रीजंस है ना कि आप लोग कम समय में अधिक से अधिक क्वेश्चन को सोल्व कर पाएंगे, ठीक है ना। पहला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की है? तो हड़प्पा सभ्यता की बात करते हैं स्टूडेंट कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की हो जाती है, तो कांस्य युग आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कांस्य युग आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई थी? तो हड़प्पा सभ्यता की खोज के बारे में बात करते हैं कि हड़प्पा सभ्यता की खोज कब की गई थी, तो 1921 ईस्वी में दयाराम साहनी जी के द्वारा किया गया था हड़प्पा सभ्यता की खोज की बात करें तो। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा वासी किस प्रमुख धातु से अपरिचित थे? यानी कि हड़प्पा सभ्यता के जो वासी थे, जो लोग थे, वो कौन ऐसे प्रमुख धातु था जिससे वो लोग अपरिचित थे, यानी कि नहीं जानते थे? तो लोहा हो जाएगा आप सभी का। चलिए अगला प्रश्न है फोर नंबर कि सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार कहाँ पाया गया है? सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार कहाँ पाया गया है? तो मोहनजोदड़ो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। मोहनजोदड़ो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा है? हड़प्पा सभ्यता में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा है? तो हड़प्पा आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर हर एक टॉपिक से प्रश्न लिया गया, ये नहीं कि हड़प्पा सभ्यता का ही सिर्फ प्रश्न लिया गया है। आप सभी के पाँच से पाँच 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 जो क्वेश्चन होगा वो आप सभी के हर एक चैप्टर से डिवाइड किया गया, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता में हल जोते गए खेत के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो कालीबंगा आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि कालीबंगन से प्राप्त हुआ था। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। सेवन नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कालीबंगा स्थल राजस्थान के किस जिले में स्थित है? कालीबंगा स्थल राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो हनुमानगढ़ हनुमानगढ़ आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल कौन सा है? तो हड़प्पा सभ्यता के सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल के बारे में बात करते हैं कि सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल कौन सा हो जाएगा। तो आप सीखिए पच्चीस सौ ईसा पूर्व से लेकर के सत्रह सौ ईसा पूर्व की बात करें तो सबसे मान्यता प्राप्त काल हो जाती है। अगला प्रश्न, भारत की आर्थिक आर्थिक राजधानी क्या है? तो भारत की आर्थिक राजधानी की बात करें तो मुंबई सर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है कि जैन धर्म के प्राचीन आगम ग्रंथों की भाषा थी तो प्राकृत हो जाएगी। किस चीनी शासक ने तेरह सौ इकतीस इकतालीस ईस्वी में मुहम्मद बिन तुगलक के दरबार में अपना राजदूत भेजा था? तो गोगन तोगन तिमुर हो जाएगा, तिमुर। अगला प्रश्न है, मयूर सिंहासन किस मयूर सिंहासन किसने बनवाया था? तो शाहजहां हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि शाहजहां की बेगम का क्या नाम था? तो शाहजहां की बेगम की बात करें तो मुमताज हो जाएगा। मयूर सिंहासन को बनाने वाले कलाकार का क्या नाम था? तो मही तो मयूर सिंहासन बनाने वाले कलाकार की बात करें तो बादल खा हो जाएगा। दिल्ली के सुल्तानों में ऐसा कौन था जिसने योग्यता के आधार पर पर पद देना प्रारंभ किया? तो मोहम्मद बिन तुगलक हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी कहाँ स्थानांतरित की? मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी कहाँ पर स्थानांतरित की? तो दौलत दौलताबाद हो जाएगा। एंड स्टूडेंट अभी तक आपसे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। चलिए अगला प्रश्न है कि मोहम्मद तुगलक के दरबार में कि, आ, किसने सत्रह साल गुजारे हैं? तो बर, बरनी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कृषि के विकास के लिए मोहम्मद बिन तुगलक ने किस विभाग की स्थापना किया? तो दीवान ए कोही, दीवान ए कोही का स्थापना किया था। अगला प्रश्न है कि मोहम्मद बिन तुगलक ने किसे चीन आ, किसे चीन के शासक तोग तोगन तिमुर के दरबार में अपना राजदूत बनाकर भेजा था? तो इब्न बतूता को। अगला प्रश्न है, मोहम्मद बिन तुगलक को मानसिक रूप विपक विक्षिप्त करने क, आ, किसने माना आ, माना किसने माना किया माना माना ब्रिटिश इतिहासकार एल्फिंटस।
ने। अगला प्रश्न, महावीर ने जैन धर्म के सिद्धांतों में कौन सा सिद्धांत जोड़ा था? तो ब्रह्मचर्य हो जाएगा। महावीर के निर्वाण के बाद जैन संघ का अलग अध्यक्ष कौन हुआ? तो सुध, सुध, शुद्धमान हो जाएगा। वैदिक काल में यव किसे कहा जाता था? तो जौ को कहा जाता था। अगला प्रश्न, दिलवाड़ा के प्रसिद्ध जैन मंदिर आ, मंदिरों को मंदिरों लो बनवाया था मंदिरों को बनवाया था तो सोलकियों ने सोलकियों ने बनवाया था, ठीक है ना। बौद्ध धर्म के प्रवर्तक गौतम बुद्ध का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व लुम्बिनी नामक ग्राम में हुआ था। शाक्य राजवंश के किस राजकुमार ने एक महान धर्म स्थापना किया? तो सिद्धार्थ हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि आर्यों का प्रारंभिक जीवन निर्भर था तो पंचु पशु चरण पर। चित्रित चित्रित धूसर मृतभांड का संबंध किस काल से? तो वैदिक सभ्यता से हो जाएगा। कनिष्क बौद्ध धर्म की किस शाखा का अनुयायी था जिसका प्रसार उसके उसने मध्य एशिया व सुदूर पूर्व से किया? तो महायान हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कला की मथुरा शैली में मूर्तियों का निर्माण हुआ तो रेड सैंड स्टोन से। अगला प्रश्न, राजवर्धन की मृत्यु के पश्चात हर्षवर्धन सिंहासन पर आसीन हुआ छह सौ छह ईसा पूर्व। हर्ष हर्ष महाराष्ट्र के किस शासक को पराजित नहीं कर सका? तो पुलकेशिन द्वितीय को नहीं कर सका। अगला प्रश्न, बौद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया तो सारनाथ में। ऋग्वैदिक काल में आर्य लोगों का मुख्य व्यवसाय खेती करना था। किस वेद में प्राचीनतम वेद युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? तो ऋग्वेद में। अगला प्रश्न, ऋग ऋषभदेव ऋषभदेव का उल्लेख किसमें मिलता है? तो ऋग्वेद में। विष्णु का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में। ऋग्वेद का वर्णित सभ्यता सैनिक कुलीन तंत्र हो जाएगा। किस आ, किसके शासन में तेरह सौ अंठानवे में तैमूर ने दिल्ली पर आक्रमण किया? तो ना, नासरुद्दीन मोहम्मद तुगलक हो जाएगा। निजामुद्दीन औलिया किस तुगलक आ, किस तुगलक से समकालीन थे? तो गयासुद्दीन तुगलक। सारनाथ स्तंभ का निर्माण करवाया था तो अशोक ने करवाया था। अशोक के सारनाथ स्तंभ के नीचे निचले भाग पर कौन सा जानवर निरूपित है? तो ये जगह उसी का हाथी, घोड़ा, सांड, सिंह हो जाएगा। किसने सही सहिष्णुता, उदारता और करुणा के त्रिविध आधार पर राजवंश की स्थापना किया? अशोक हो जाएगा। अगला प्रश्न, अशोक ने कहा चोल पाण पाणच्य के केरलपुत्र और सत्री सत्यपुत्रों का अपनी पड़ोसी शक्तियों के रूप में उल्लेख किया तो शिलालेख द्वितीय हो जाएगा।
चलिए अगला प्रश्न है कि अशोक के अशोक के अभिलेख में किस आ, उसके किस एकमात्र पुत्र की चर्चा किया गया तो तीवर हो जाएगा। दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबी अवधि तक किस वंश का शासन था? तुगलक वंश हो जाएगा। अशोक के अभिलेख में उसके एक किस एकमात्र पुत्र की चर्चा है तो तीवर हो जाएगा। हिंदू हिंदुस्ता की राजधानी दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने स्थानांतरित किया? मोहम्मद बिन तुगलक हो जाएगा। अशोक ने अपने किस अभिलेख में स्वयं का उल्लेख किया तो मास की। अगला प्रश्न, अशोक के ब्राह्मी अभिलेख अभिलेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? तो जेम्स प्रिंसेप हो जाएगा। एंड स्टूडेंट आगे भी प्रश्न है, लेकिन क्लास लंबा होने वाला है, इसलिए क्लास को यहीं तक एंड करते। आप सभी को क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आप सभी क्लास अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में student. Thanks for watching my class.